और RAS की तैयारी जब भर्ती नहीं है, ऐसे समय में हम क्या रणनीति अपनाएं कि हमारी तैयारी साथ साथ चलती रहे, कंटेंट में क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, किन किन रेफरेंस बुक्स को पढ़ें, तो अभी से अपनी क्या रणनीति अपनाएं, अपनी क्या स्ट्रेटेजी हो कि कब इसकी अभ्यर्थना, कब इसकी जो विज्ञप्ति है वो जारी कर दें। क्योंकि तो आप चाहे किसी भी जॉब में हो या कोई भी प्राइवेट अपना जॉब कर रहे हो या किसी और कार्य में बिजी हो या केवल पढ़ाई कर रहे हो, ये सेशन सबके लिए बराबर रूप से महत्वपूर्ण है। इस विषय पर आज की सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Quality Education के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और आज की सेशन में आप लोग मेरे साथ जुड़ चुके हैं एक ऐसे बेहतरीन विषय पर चर्चा करने के लिए। आप लोग कई लंबे समय से सोच रहे होंगे कि हम RAS की तैयारी करने जा रहे हैं और RAS की तैयारी जब भर्ती नहीं है, ऐसे समय में हम क्या रणनीति अपनाएं कि हमारी तैयारी साथ साथ चलती रहे, कंटेंट में क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, किन किन रेफरेंस बुक्स को पढ़ें और अपनी तैयारी को कैसे बढ़िया करें। तो मित्रों, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है, आप सभी का अभिनंदन है और इस पूरे सेशन में मेरे साथ जुड़े रहिए। सेशन का हर भाग आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। देखिए विद्यार्थियों, आप चाहे किसी भी जॉब में हो या कोई भी प्राइवेट अपना जॉब कर रहे हो या किसी और कार्य में बिजी हो या केवल पढ़ाई कर रहे हो, ये सेशन सबके लिए बराबर रूप से महत्वपूर्ण है। तो मित्रों, RAS की वैकेंसी अभी तक आई नहीं है और कब आ जाए इसका हमें किसी को भी कोई अंदाजा नहीं है। आरपीएससी कब इसकी अभ्यर्थना, कब इसकी जो विज्ञप्ति है वो जारी कर दे, क्योंकि RAS की भर्ती बहुत ज्यादा जल्दी आने वाली है ऐसा सब लोग कह रहे हैं, लेकिन कल ही आ सकती है या ऐसे आने में थोड़ा सा समय लग सकता है। तो अभी से अपनी तैयारी बिल्कुल है जो शुरू कर दें। तो अभी हम अभी जब विज्ञप्ति नहीं आई है तब क्या रणनीति अपनाएं। देखिए, विज्ञप्ति आने के बाद आपके साथ दौड़ में वो सारे लोग शामिल हो जाएंगे जो यूपीएससी कर रहे हैं, जिन्होंने पिछला मेंस लिखा है, जिन्होंने पिछला इंटरव्यू दिया है और पिछली बार जो सेलेक्ट भी हुए हैं, जिनकी रैंक थोड़ी सी नीचे है, ऐसे लोग भी विज्ञप्ति आने के बाद आपके साथ तैयारी में जुट जाएंगे। तो अभी से अपनी क्या रणनीति अपनाएं, अपनी क्या स्ट्रेटेजी हो, इस विषय पर आज की सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। यदि आपको मजा आ रहा है तो जरूर लाइक कर दें। एक एक पॉइंट पे बहुत गहराई से, बहुत सूक्ष्मता से हम लोग डिस्कस करेंगे, तो आइए जुड़ जाइए मेरे साथ। सबसे पहली बात है मित्रों, आपके लिए RAS की चूंकि तैयारी इस प्रकार की है कि आपको पहले प्रीलिम्स देना है, फिर मेंस देना है, फिर इंटरव्यू देना है और इसके बाद भी यदि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपको फिर से प्रीलिम्स देना है, फिर मेंस देना है, फिर इंटरव्यू देना है। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार प्री पास कर लिया और अब आपको सीधा मेंस देगा, ऐसा नहीं है। हर भर्ती में आपको फिर से प्री देना होता है। आप RAS की तैयारी के लिए आपको ग्रेजुएशन चाहिए। किसी में यदि किसी के बीए है, बीकॉम है, बीएससी है, बीटेक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, केवल ग्रेजुएशन होना चाहिए और उसमें भी परसेंटेज का कोई पात्रता उसमें नहीं है। आप आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं, इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ता। आप आर्थिक रूप से सक्षम हैं, इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप आर्थिक रूप से कमजोर हैं, इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मित्रों, दसवीं में किसी के पचास प्रतिशत है, इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ता। ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन।
कितने प्रतिशत है इसका इस तैयारी से कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ केवल एक चीज़ चाहिए <coughs> कि आपकी रणनीति और आपकी मेहनत है वो बहुत बढ़िया तरीके से होनी चाहिए। तो सबसे पहला सवाल है, यदि आप सीरियसली, यदि आप गंभीरता से RAS की तैयारी करना चाह रहे हैं तो अपने लिए अटेम्प्ट तय कर ले कि मेरे लिए ये आने वाला अटेम्प्ट है, ये एक ही अटेम्प्ट है। ऐसा नहीं कि बार बार मुझे RAS देना है और सिलेक्शन होना है, क्योंकि इस भर्ती प्रोसेस में तीन से पाँच साल का समय लग जाता है। कई बार तीन साल में भर्ती पूरी हो जाती है, लेकिन कई बार इससे भी ज़्यादा समय लग जाता है। तो आपके जीवन का ये जो जवानी का जो अनमोल समय है, जो किताबों को आप दे रहे हैं, तो सबसे पहले ईमानदारी से खुद के साथ बैठ करके अपने लिए अटेम्प्ट तय कर लीजिएगा कि मुझे आने वाली भर्ती में ही सिलेक्शन चाहिए, एक ही अटेम्प्ट देना है, तो अभी से आपको तैयारी शुरू कर देना है। अटेम्प्ट तय करना आपको है और उसके लिए रणनीति बनाने में हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। जब आप अटेम्प्ट तय कर लेते हैं कि मुझे एक ही अटेम्प्ट में सिलेक्शन लेना है, तो फिर यह प्रश्न नहीं आना चाहिए कि भर्ती कब आएगी। भर्ती जब भी आएगी आप तैयार रहेंगे। देखिए, एक कहावत है कि जो सैनिक पहले प्रैक्टिस में ज़्यादा पसीना बहाता है उसको युद्ध में खून नहीं बहाना पड़ता। तो आपकी, आप वही सैनिक हो, आपको अभी से प्रैक्टिस करनी है ताकि आप परीक्षा में जो है लहू लुहान नहीं हो और परीक्षा आप पहले अटेम्प्ट में क्रैक कर ले। देखिए, भर्ती कब आएगी, जब आपने एक अटेम्प्ट तय कर लिया तो आने वाला कभी भी भर्ती आए आपके लिए, आपको उसको अभी से तैयार कर लेना है। पोस्ट कितनी आएगी उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए, पोस्ट 900 या 1000 आए, 600 या 700 आए, लगभग 600 से लेकर के 1000 1100 के बीच में पोस्ट आती है, लेकिन अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग पोस्ट आपको केवल और केवल डबल डिजिट में ही मिलेगी। यानी एसडीएम की पोस्ट पिछली बार सतहत्तर थी या छिहत्तर थी, इस तरह से आते हैं। हो सकता है उससे पिछली बार कम हो जाए, अड़तीस हो जाए, पैंतीस हो जाए, तो ये बैचेस अलग अलग चलते हैं, अलग अलग रहते हैं। आपको फिलहाल इसके बारे में सोचना नहीं है। आपको पोस्ट कितनी आएगी इसको लेकर के इंटरव्यू के प्रेफरेंस के समय सोचना है कि कितनी कितनी पोस्ट है, मुझे स्मार्ट प्रेफरेंस कैसे भरनी है, वो अभी विषय नहीं है, अभी तैयारी का विषय है। अब देखिए, एक खुशखबरी आपके लिए यह है कि मुख्यमंत्री महोदय ने 19 नए जिले बनाने की घोषणा की, तो नो डाउट RAS का जो कैडर है वो बढ़ेगा, एसडीएम के लिए जो ब्लॉक, ब्लॉक है, ब्लॉक की संख्या भी बढ़ेगी। जब कैडर बढ़ेगा तो नई भर्तियों को लॉट ऑफ में आने की संभावना रहती है। अगली एक या दो भर्ती बम्पर आने वाली है। क्यों? क्योंकि अगर 19 जिले बनते हैं तो बहुत बड़ी बात है, और ऐसे भी खबरें निकल कर आ रही कि 10 जिले और बन सकते हैं। देखिए, जितने भी जिले बने, जितने भी जिले बने, मैं 19 का कह रहा हूं फिलहाल तो, या 19 से ज़्यादा या कम जितने भी बने, उन जिलों में कलेक्टर लगाएंगे, एसपी लगाएंगे और उनके नीचे जो प्रशासनिक अधिकारी लगाएंगे, तो वहां भी हर डिपार्टमेंट की पोस्ट बढ़ने वाली है। तो आने वाली एक और दो भर्तियां बहुत ही बड़ी मात्रा में आएगी। तो अटेम्प्ट तय कर लें, फिर इस इन दोनों प्रश्नों के बारे में आपको सोचना नहीं है यदि आप सीरियस एक ही अटेम्प्ट में अपना सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो। अब आगे बढ़ते हैं। अब आपने अटेम्प्ट तय कर लिया, अब आपके लिए स्ट्रेटेजी क्या हो, रणनीति क्या हो, कैसे RAS को एक ही अटेम्प्ट में तैयार करें। देखिए, सबसे पहले करना क्या, बहुत बड़ी दुविधा यह रहती है कि हमने जोश बहुत है, हमें उत्साह बहुत है और हम करना भी बहुत चाह रहे हैं, लेकिन करें क्या, मार्ग नहीं मिल रहा है, करें क्या, किन चीजों से बचे, क्या क्या चीज करें, रणनीति क्या हो, इसी को लेकर के मैं आपके सामने आज सेशन में हाजिर हुआ हूं।
सबसे पहले आपको मित्रों सिलेबस, सिलेबस आपका सबसे अच्छा दोस्त होना चाहिए। आपकी टेबल पर उस सिलेबस का प्रिंट आउट हमेशा रहना चाहिए। अब मित्रों एक सवाल यहाँ यह उठता है कि आने वाली भर्ती का सिलेबस क्या होगा। अभी तक आपको जो पिछली भर्ती का सिलेबस है वही देखना है। हंड्रेड परसेंट है कि प्रीलिम्स का सिलेबस चेंज नहीं होगा और मेंस प्रीलिम्स के बाद में होगा, तो मेंस के सिलेबस की भी चेंज होने की कोई गुंजाइश नहीं है। पिछली भर्ती में इस सिलेबस को पूरी तरह से व्यवस्थित कर दिया। सिलेबस आपके पास प्री का और मेंस का दोनों का सिलेबस आपके पास टेबल में, टेबल पर जहां भी आप पढ़ते हैं प्रिंट आउट इसका होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सर मेरे पास सॉफ्ट कॉपी है, नहीं, मैं प्रिंट आउट के पक्ष में हूं, क्योंकि जो जो टॉपिक आपने पढ़ लिए हैं वो आप हाईलाइटर से हाईलाइट कर लें ताकि आपको पता रहे कि ये टॉपिक मैंने पढ़ लिया, ये मेरा पढ़ना है, या इस इस टॉपिक का रिवीजन मुझे यहाँ यहाँ करना है। बहुत ही सूक्ष्मता से आपको ये रणनीति लेकर के चलनी। तो प्री और मेंस दोनों का सिलेबस आपकी टेबल पर होना चाहिए। दोनों का सिलेबस हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन भी होने चाहिए। देखिए प्री का भी हिंदी और इंग्लिश और मेंस का भी हिंदी और इंग्लिश। आप ऐसा करिएगा, जिस पेज पे प्री का हिंदी निकलवाते हैं उसके अगले पेज पे उसी पेज का इंग्लिश वर्जन भी प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा। एक ही पेज में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मिल जाएंगी, तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा। कई बार इंग्लिश की जो टर्म होती है वो उसका सेंस हिंदी में वो नहीं निकलता जो हिंदी में दे रखा है। तो आपकी सुविधा के लिए प्री और मेंस दोनों का सिलेबस हिंदी और इंग्लिश में आपके टेबल पर प्रिंट आउट रहते रहना चाहिए। भले ही आप लाइब्रेरी में तैयारी करो तो आपके डेस्क पर रहना चाहिए, घर पे तैयारी करो या जॉब के साथ तैयारी करो तो प्रिंट आउट होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, पुराने पेपर ये आपके लिए मार्गदर्शन का काम करेंगे पूरी तरह से। जितना मार्गदर्शन बेहतर पुराना पेपर कर सकते हैं उतना कोई बेहतर नहीं कर सकता। आपको पता लग जाएगा कि किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आ रहे हैं, किस लेवल के प्रश्न आ रहे हैं, मैं इस प्रश्नों को हल करने में कितना सक्षम हूं। अब देखिए पुराने पेपर ज्यादा नहीं रखने आपको। 2000 प्री और मेंस के मैंने अलग अलग साल के पेपर आपके लिए बताए हैं। प्री को आपको 2013 से लेकर के 2021 तक, जिसमें केवल चार ही भर्ती आई थी, 2013, 16, 18 और 21, और ये पूरी चारों भर्तियां नए पैटर्न से थी। 13 में भी प्री दो बार हुआ था, 2016 विशेष तौर से जो आपको फोकस करना है वो 2018 और 2021 के पेपर पे फोकस करना है। तेरह तेरह के दो पेपर हुए थे, एक बार रद्द हो गया था, फिर दोबारा हुआ था। इन दोनों पेपरों को देख लेना है, तेरह और सोलह वाला पेपर को देख लेना, इनका भी प्रिंट आउट लेना है। ऐसे नहीं कि सॉफ्ट कॉपी में देख लिया, प्रिंट आउट लेना है बाकायदा। और इसके साथ साथ आपको आरपीएससी की साइट पे रिजल्ट मिल जाएगा, वहां से मेरिट देख लेना, इनकी मेरिट क्या रही प्रीलिम्स में। फिर आप टेस्ट देना, क्या आपके उतने नंबर आ रहे हैं। यदि आपके उस मेरिट से दस नंबर ज़्यादा आ रहे हैं तो आप प्री देने में आपका प्री हो जाएगा, ऐसी प्रोबेबिलिटी है। लेकिन फिर भी आपको लगातार तैयारी करते रहना। पुराना पेपर में बात करें, प्री में तेरह और सोलह के पेपर को अच्छे से पढ़ लेना, लेकिन अठारह और इक्कीस के पेपर को बार बार रिवाइज करना है ताकि ये आपके दिमाग में एक फ्रेम तैयार हो जाए।
एक मोटा मोटा खाका बन जाए कि आइडिया कि यहाँ यहाँ से प्रश्न आ रहे हैं, इस इस लेवल के प्रश्न आ रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आने वाला पैटर्न जो परीक्षा है वो भी इसी पैटर्न को फॉलो करेगा। मेंस की बात आई, जो विद्यार्थी मेंस लिख चुके हैं या जिनका प्री हो चुका है उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो विद्यार्थी पहली बार मेंस लिखेंगे प्री करके, वो अभी से अपने मार्गदर्शन के लिए 2018 और 2021 पिछली दो भर्तियों का आपको मेंस के चारों paper, paper first, second, third और फोर्थ जो आरपीएससी की साइट पर अवेलेबल है, उनको डाउनलोड करना और उनका प्रिंट आउट अपने पास रखना है, भरना नहीं है, भरना उस समय जब मेंस हो। ये क्या करेंगे, जैसे ही आप मान लो हिस्ट्री का पढ़ रहे हैं तो हिस्ट्री आपके प्री में भी है, मेंस में भी है, तो आपको प्री वाले में देख आपको पता चल जाएगा कि हिस्ट्री के प्रीलिम्स में सवाल कैसे आते हैं और मेंस में हिस्ट्री के सवाल है जो कैसे आते हैं। ये दोनों चीजें, सिलेबस और पुराने पेपर्स, ये आपके सबसे अच्छे दोस्त बन जाने चाहिए आपकी तैयारी में। तो पहली बात रणनीति में जब भर्ती नहीं हो तो ये चीज, ये काम कर लो, आप में आधा से ज्यादा जो आपकी दुविधा है वो खत्म ही हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, स्टडी मटेरियल क्या होना चाहिए, इसको लेकर के मैं एक पूरा अलग वीडियो लेके आऊंगा। प्रीलिम्स के स्टडी मटेरियल क्या हो और स्टडी मटेरियल छांट लेना। देखिए आरएस बनने के लिए बहुत ज्यादा किताबें नहीं पढ़नी पड़ती, कुछ चुनिंदा किताबों को बहुत बार पढ़ना पड़ता है। देखिए मैं इसको एक और उदाहरण से समझा देता हूं कि यदि आप एक चोट अलग अलग पत्थरों पर मारेंगे तो कोई भी पत्थर नहीं टूटेगा, लेकिन एक ही पत्थर पे कई बार चोट मारेंगे तो लास्ट में वो उस चोट से टूट जाएगा। यानी आप अपनी सफलता में प्राप्त कर लेंगे यदि आप एक ही बुक को बार बार पढ़े। लेकिन दुविधा यह रहे कि कौन सी बुक को बार बार पढ़े, स्टडी मटेरियल क्या हो। यदि आप एक ही बुक पे भरोसा करके उसको बार बार पढ़ते हो तो आपके सिलेक्शन होने की संभावना बेहतर हो जाती है। लेकिन बुक कौन सी चूज करें, कौन सा स्टडी मटेरियल चूज करें, इसको लेकर के मैं पूरे होमवर्क के साथ आपकी एक अलग वीडियो लेकर के आऊंगा और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो वो रहने वाला है। क्योंकि आज की इस वीडियो में थोड़ी सी लंबी हो जाएगी तो हम किसी और सेशन में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, ये चूंकि वीडियो की जब हमारी भर्ती आई हुई नहीं है तो उस रणनीति के लिए काम करेगा। तो अभी आपको करना क्या, अभी देखो पढ़ने बैठते हो, कभी रोज के पाँच घंटे भी पढ़ लेते हो, लेकिन अगले पाँच दिन फिर नहीं पढ़ते हो, तो एक मन में तनाव आ जाता है कि यार पढ़ाई तो हो ही नहीं रही है, हम क्या करें क्या नहीं करें। तो ऐसे समय में एक गिन के गांठ बांध लो, एक बहुत ही रामबाण रणनीति है, वो है कि रोज कम से कम तीन घंटे पढ़ना है, ज्यादा नहीं तो कम से कम तीन घंटे तो गांठ ही बांध लो। बहुत सरल सा है, चौबीस घंटे में से केवल तीन घंटे ही आपको पढ़ना है। इसको और ज्यादा सरल बना दे तो इस तीन घंटे के सेगमेंट को आप तीन या चार सेगमेंट में बांट लो। क्या होगा, पहले एक घंटा यदि तीन सेगमेंट में बांटते हो तो आप एक घंटा लगातार पढ़ ली, एक घंटा आप लगातार पढ़ोगे तो पहले एक घंटे में आपके पढ़ने की जो रिफ्रेशनेस होगी, जो पढ़ने की ताजगी होगी, याद करने की अधिगम की जो क्षमता होगी वो बहुत बेहतरीन होगी, क्वालिटी की चीज़ आप पढ़ पाओगे। फिर ब्रेक ले लिया, हो सकता है एक घंटा सुबह पढ़ लिया, एक घंटा दोपहर पढ़ लिया और एक घंटा शाम को पढ़ लिया। आप बहुत ज़्यादा ब्रेक भी दे सकते हैं, लेकिन कुल मिलाकर के तीन घंटे आपको रोज पढ़ना है।
क्या पढ़ना है वो भी चर्चा करेंगे। इससे भी ज़्यादा सरल बनाना चाहते हो आप इसको तो चार सेगमेंट में बांट लो। 45 मिनट का एक सेगमेंट और 45 मिनट के बाद ब्रेक ले लो। आप चाहो तो जितना ब्रेक ले सकते हो, लेकिन अगले दिन शुरू होने से पहले ये चारों 45 घंटे के सेगमेंट आपके पूरे हो जाने चाहिए। एक सलाह और दूंगा कि जो सेगमेंट रोज बनाते हो ना, जैसे रोज आपको सुबह 9 से 10 पढ़ना है तो रोज पढ़ लेना है, फिर अगला 12 से 1 पढ़ना है तो फिर 12 से 1 पढ़ना है। इससे होगा क्या, आपको पढ़ने में बहुत आसानी होगी और आपका हर बार हर बार जितने भी सेगमेंट में आप पढ़ोगे, चाहे तीन या चार में, हर बार आपको ताजगी के साथ पढ़ना होगा और पढ़ी हुई चीज़ें याद रहेगी। कम से कम तीन घंटा पढ़ना है जब तक भर्ती नहीं आए। अधिकतम आपकी अपनी सीमा है, अपनी क्षमता के आधार पर आपको पढ़ना है। जॉब वाले लोग विशेष ध्यान दें कि वो कम से कम तीन घंटे अभी से अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। ये तीन घंटे वो है जो आपने कोई कोर्स ले रखा है, उसके अलावा मैं बात कर रहा हूँ, कहीं आप कोचिंग जा रहे हैं, किसी के मार्गदर्शन जा रहे हैं, ऑनलाइन कोई कोर्स ले रहा है, उससे अलावा अपने स्ट्रेटेजी के तीन घंटे पढ़ने हैं। अब इन तीन घंटों में आप वो जो पढ़ा है उसको रिविजन कर सकते हैं या अपनी तरफ से कुछ नया पढ़ सकते हैं। ये चीज़ें अभी आपको टेस्ट देने की आवश्यकता नहीं है, केवल और केवल पढ़ना है। टेस्ट अभी आपको केवल प्रीलिम्स के टेस्ट देने हैं। कोई भी टेस्ट सीरीज जो आपके पास अवेलेबल हो, जो आपके ऑनलाइन हो, वो ले सकते हो, और कोई भी टेक्स्ट बुक जो आपके पास अवेलेबल हो आप वहां से भी टेस्ट दे सकते हैं। बस शर्त है कि उसका लेवल है जो आपके पुराने पेपर्स के, इन पेपर्स के लेवल के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ताकि आपका सही मूल्यांकन हो सके। रोज तीन घंटे, अब रोज तीन घंटे भी क्या पढ़ें, इसको लेकर के भी मैं आपके लिए आपका काम और आसान कर देने वाला हूं। देखिए आपके सिलेबस में यदि आप देखोगे तो नियमित दिनचर्या में भी मैंने कोशिश की है कि आप इस इस चीज को पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपकी पढ़ाई का जो पूरा फोकस है वो प्री और मेंस में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। यानी जो भी आप पढ़ रहे हो वो उसमें से 50% प्री का और 50% मेंस का हो। इसी के अकॉर्डिंग मैंने आपका सिलेबस चूज किया। देखिए सबसे पहला बात है जो वो आपको इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना है, आर्थिक समीक्षा पढ़ना है। राजस्थान की ही पढ़नी है, भारत की नहीं। भारत की आर्थिक समीक्षा का ज्यादा रोल इसमें नहीं है। राजस्थान की आर्थिक समीक्षा नई आ गई है, एक अगले एक साल तक इसी आर्थिक समीक्षा में से सवाल आने हैं। इसका एक जबरदस्त फायदा यह है कि आप आरएस के अलावा कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो वहां भी आपको सवाल मिलेंगे, लेकिन प्रीलिम्स में पंद्रह सवाल हंड्रेड परसेंट इकोनॉमिक सर्वे में से मिलेंगे। आर्थिक समीक्षा को आपको पढ़ना है, राजस्थान की आर्थिक समीक्षा को कैसे पढ़ना है? आ, राजस्थान की जो गवर्नमेंट की आर्थिक समीक्षा है, आप हिंदी मीडियम से हैं चाहे इंग्लिश मीडियम से, दोनों उनकी साइट पे अवेलेबल है, वहां से प्रिंट आउट निकालिए और पूरा डिटेल में उसको पढ़िए, पूरा का पूरा डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद आप आ, उसका चाहो तो खुद के नोट्स बनाओ या किसी और के नोट्स पढ़ सकते हो, लेकिन पहली बार में किसी और के नोट्स आपको नहीं पढ़ने हैं। पहली बार में इकोनॉमिक सर्वे पूरा का पूरा खुद को पढ़ना है। तो स्टडी मटेरियल में आपका पहला बिंदु हो गया राजस्थान का आर्थिक समीक्षा या राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे।
फिर दूसरा पॉइंट मैं ले रहा हूँ राजस्थान का जीके। राजस्थान का जीके इसलिए ले रहा हूँ कि आपने बहुत सारी भर्तियों में इसको पढ़ रखा है, पढ़ने का मन भी करेगा और नई चीज़ भी नहीं है और चीज़ें याद भी रह जाएगी। राजस्थान की जीके के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्लास छः से लेकर के दस तक राजस्थान की जो बुक है वो स्पेशली क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ की, ये दो बुक्स आपको अच्छे से याद रहनी चाहिए। जब आप इनको एक बार पढ़ लेते हो, फिर दूसरी बार पढ़ना, फिर तीसरी बार पढ़ना, तीन बार यदि ये बुक पढ़ लेते हो तो उसके बाद आप कोई भी गाइड, कोई भी किताब आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। फिर आपको मेंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि मेंस में आपका फोर्थ पेपर लैंग्वेज का रहता है, तो हिंदी और इंग्लिश ये भी पढ़नी है। मेंस का फोर्थ पेपर 200 नंबर का होता है, जिसमें 120 नंबर की हिंदी और 80 नंबर की इंग्लिश होती है। हिंदी मीडियम वालों की इंग्लिश बहुत कमज़ोर होती है, इंग्लिश मीडियम वालों की हिंदी बहुत कमज़ोर होती है, और प्री के बाद इसको सुधारने का अवसर और उसको समय है वो बहुत ही कम मिलता है। क्योंकि दोनों लैंग्वेज है और लैंग्वेज आप एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ोगे तो याद नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट है कि कम मार्क्स आएंगे। तो जो ग्रामर है, दोनों भाषाओं की जो ग्रामर है, हिंदी की जो व्याकरण है पचास नंबर की और इंग्लिश की जो व्याकरण है बीस नंबर की, ये सत्तर नंबर का पोर्शन आप अभी से बेहतर कर लो। और जब आप ये ग्रामर बेहतर कर लोगे ना तो लैंग्वेज पर आपकी बहुत बेहतरीन पकड़ हो जाएगी। हिंदी में आपको कोई भी शब्द अशुद्ध वर्तनी का नहीं लिखना है, इंग्लिश में स्पेलिंग्स गलत नहीं लिखनी है, अभी से प्रण कर लो। तो आप हिंदी और इंग्लिश की केवल ग्रामर कोई भी बुक उठा के पढ़ लो, पढ़ना शुरू कर दो। अगर आप संधि पढ़ते हो, आर्टिकल पढ़ते हो, कुछ भी पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, पढ़ सकते हो, है ना, ये भी शुरू कर सकते हो साथ में। फिर ये जो कॉमन पॉइंट है राज व्यवस्था वाला, यहां आप लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ सकते हो। अब इन बुक्स को पढ़ते समय ध्यान रखना कि जो पॉइंट आपके सिलेबस में है आपको केवल वही पॉइंट पढ़ना है। अब लक्ष्मीकांत तो बहुत बड़ी बुक है, आप कहोगे कि सर हम लक्ष्मीकांत को पूरी तो कैसे पढ़ ले, पूरी लक्ष्मीकांत नहीं पढ़नी है, आपको पहले ही अपने सिलेबस में से लक्ष्मीकांत की किताब में हाईलाइट कर लेना है कि सर ये ये चैप्टर है, ये हमारे सिलेबस में है और हमें इन इनको ही पढ़ना है। प्री का हाईलाइट अलग रंग से कर लो, मेंस का हाईलाइट अलग रंग से कर लो, तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि ये बुक प्री और मेंस दोनों में समान रूप से उपयोगी है, इसलिए मैं आपको राज व्यवस्था का लक्ष्मीकांत बुक पढ़ने का सजेस्ट करूंगा। और पूरी बुक नहीं पढ़ करके जो आपके सिलेबस के पॉइंट है उन उन पॉइंट्स को आपको अभी से पढ़ लेना है, साथ साथ शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं। भूगोल के लिए, ज्योग्राफी के लिए आते हैं तो ज्योग्राफी के लिए आपको मैं राजस्थान की ज्योग्राफी तो चूंकि आपके राजस्थान के सामान्य ज्ञान में से हो जाएगी, इसमें कवर हो गई। इंडिया की ज्योग्राफी, भारत के भूगोल के लिए आपको मैं एनसीईआरटी की इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक को सजेस्ट करता हूँ, ये आप अभी से पढ़ लीजिए। ये जो रोज की तीन घंटे की दिनचर्या है ना उसमें है। अगर आपको लगता है कि ये ज़्यादा है तो आप तीन घंटे से बढ़ा करके चार या पाँच घंटे कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम तीन घंटे आपको पढ़ना ही पढ़ना है। फिर केवल प्रीलिम्स पर फोकस करने के लिए रीजनिंग और मैथ्स, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि यहां से पूरे नंबर आपको प्रीलिम्स में मिल जाएंगे। रीजनिंग और मैथ्स मिलाकर के सत्रह से बीस सवाल आते हैं, पुराना पेपर देखोगे आपको पता चल जाएगा, और ये पूरे के पूरे नंबर आपको दिला सकती है।
एक भी सवाल गलत नहीं हो। आपने 20 में से 18 सवाल किए तो 18 के 18 नंबर आपको जो है, 18 प्रश्नों के पूरे नंबर आपको मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ यदि आता है तो ही सवाल होगा, अदरवाइज होगा भी नहीं, तुक्के मारने जैसी स्थिति भी नहीं रहेगी। और ये चीज़ रीजनिंग और मैथ्स थोड़ी प्रैक्टिस भी मांगती है, तो एक बार अभी आपकी भर्ती आने से पहले रीजनिंग मैथ्स पूरी हो जाएगी, तो भर्ती आने के बाद आप इसको रिवाइज कर सकते हो। तो देखिए अभी मैंने आपको पढ़ना क्या तीन घंटे में, तीन घंटे को कैसे बांटना है पचास पचास में, तीन या चार सेगमेंट में, वो आपके ऊपर डिपेंड है, आपकी सहूलियत के अनुसार बांट लीजिएगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि सुबह चार बजे उठ के पढ़ो, रात में बारह बजे पढ़ो। जैसी आपकी नेचुरल हैबिट है जिसमें आपको कंफर्ट लगता है कि हाँ इसमें मेरे लिए ठीक है, उसके अनुसार पढ़िए। देखा देखी ना करें, देखा देखी के लिए पढ़ना ज़रूरी नहीं है। साथ ही आपका कोई लाइब्रेरी जा रहा है तो आपको भी लाइब्रेरी जाना ज़रूरी नहीं है, जहां आप अपना बेहतर पढ़ सकते हैं वहां पढ़िए। इसके साथ साथ एक न्यूज़पेपर पढ़ने की मैं आपको सलाह दूंगा। जो हिंदी मीडियम से वो हिंदी के अखबार पढ़ें, जो इंग्लिश मीडियम से वो इंग्लिश के अखबार पढ़ें। अब हिंदी वाले इंग्लिश अपनी सुधारने के लिए इंग्लिश का अखबार भी शुरू करवा सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। आपको न्यूज़पेपर में चाहे कोई भी मीडियम का पढ़ो, राष्ट्रीय स्तर का एक अखबार जरूर पढ़ना है। और राष्ट्रीय स्तर के एक अखबार के हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए मैं सजेस्ट करूंगा दैनिक जागरण। दैनिक जागरण जरूर पढ़ें। अब ये दैनिक जागरण आपके सभी शहरों में नहीं आता है, तो मोबाइल एप्लीकेशन पे इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और वहां पर आप जाकर के पढ़ सकते हैं। राज्य स्तर के अखबार में राजस्थान पत्रिका या दैनिक भास्कर, इन दोनों में से कोई एक अखबार जो आपके लिए सुटेबल हो आप इनमें से पढ़ सकते हैं। तो मित्रों तीन घंटे की ये पूरी की पूरी पाठ्यचर्या आपके लिए काम करने वाली है और आपको इसको ही फॉलो करना है। ये पूरा स्टडी मटेरियल आपके लिए है। अब इसके अलावा प्री के लिए क्या स्टडी मटेरियल रहेगा उसको मैं अलग से एक सेगमेंट में लेकर के आऊंगा। अब देखिए सबसे लास्ट में है कि सर इस चीज को हम कंटिन्यू कैसे करें। एक दिन तो शुरू कर लिया, एक दिन तो पढ़ लिया, दो दिन पढ़ लिया, सप्ताह भर पढ़ लिया, लेकिन रोज रोज कैसे पढ़ें? तो खुद को मोटिवेट करना भी जरूरी। देखिए खुद को मोटिवेट वाकई यदि आपके अंदर आग है तो ही आप मोटिवेट रह सकते, न मेरे कहने से ना किसी और के कहने से आप में प्रेरणा भर सकती है, न आप उस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। ये सच्चाई है, ये सत्य है, ये आपको भी जान लेना चाहिए। आपके अंदर सिलेक्शन की एक आग होनी चाहिए, आपके अंदर सिलेक्शन का एक ऐसा जुनून होना चाहिए कि मुझे लेना ही है, चाहे किसी से कोई फर्क मुझे नहीं पड़ता। आ, अगर ऐसी आग है तो आप 100% इस एग्जाम में एक ही अटेम्प्ट में सेलेक्ट हो जाओगे। लेकिन फिर भी यदि आपको लगता है कि मुझे सर और अच्छे लोगों की संगत या प्रेरणा जिनसे मैं मोटिवेट हो सकूं तो क्या करूं, तो देखिए आपके अच्छे दोस्त बनाएं, अच्छे दोस्तों के साथ रहें। ऐसे नहीं कि जो दोस्त आपकी पढ़ाई में व्यवधान डालता है या पढ़ाई के समय को कहीं और व्यतीत करवाता है, ऐसे लोगों का साथ छोड़ दें। भले ही थोड़े समय के लिए नाराजगी रहेगी, पर आपकी ये सफलता के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है।
दूसरा, पहली बात तो मैं कहूँ अच्छे दोस्त बनाएं, अच्छे दोस्तों की संगत में रहें। फिर दूसरा, कुछ पुस्तकें ऐसी पढ़ें, कुछ प्रेरणादायी पुस्तक जरूर पढ़ें, उनका कोई चैप्टर पढ़ें जिनसे आपको मोटिवेशन मिलता हो। लेकिन यदि आप ये दोनों भी नहीं कर पा रहे तो आजकल एक अच्छा साधन है, यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे चैनल है जहां पर आपको इसके बारे में सच्चाई बताई जाती है। तो आप अच्छे अच्छे चैनल जाकर के, रील वाले नहीं, अच्छे अच्छे चैनल जाकर जिन पे शॉर्ट्स है वो नहीं, अच्छे चैनल जिनसे आपको वाकई मोटिवेशन मिलता हो और जीवन की जो सच्चाई बताते हैं, भरा पंडा पूरा यूट्यूब भरा पड़ा है, भंडार है, और आप दोनों का कॉम्बिनेशन भी आप अपने जीवन में उतार सकते हैं। तो मित्रों, जब ये RAS की भर्ती नहीं आई हुई है, ऐसे समय में हम कैसे अपनी तैयारी को बेहतर बनाएं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये सेशन कैसा लगा और किस प्रकार के सेशन आपके लिए लाए जाएं, ताकि आपकी तरफ जो तैयारी, आप जो अपनी तैयारी में लगे हैं, जिस मिशन में लगे हैं, हमारी तरफ से उसमें थोड़ा सहयोग हो सके। उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन बहुत पसंद आएगा और आपकी तैयारी की जो रणनीति है उसको बनाने में बहुत हेल्प करेगा। आप सभी की परीक्षाओं की मंगल कामनाओं के साथ थैंक यू।